बूद मॉर्णिंग टू आप लवीग इस्टुडेंट्स ओप बीसी फर्स सेकिंद थर्ड यर अच्छा करिए आप तीन घंटे का टाइम जो है बहुत ज्यादा टाइम होता है और इस बीच आप अपना पॉजिटिव होके आपने काम करना है करल नहीं बता चुका हूं जौन मनुबल भड़ेगा दोसी चीज यह है कि अगर आपको वहां पर आशावादी रहने का मतलब है कि पानी में भी दिये जलाने जैसे होता है पानी में दिये जलाने से मेरा मतलब है अगर पेपर आपके अनुकूल नहीं आता है अभी कबार होता क्या है कि हम पढ़के कुछ च आए पास हो जाए कि हम पढ़ते कुछ है और लेबल जो है हमसे हमारी सोच से जाब आ जाता है तो उस सिचुशन में घबराना नहीं है कि भी हम तो गए हम फेलोगे हम कुछ करी नहीं सकते नहीं ऐसा नहीं सोचना है उस केस में भी आपने अपने आपको मजबूत बनाना है कबी कबार जाता है कि मतलब को अपना किससा सुनाता हूं हम भी यह पढ़ें पढ़ें तो मेरा क्या उद्यश्य रहता था कि जब मैं घुज आता था अंदर पेपर देने के लिए तो पहला टार्गेट मेरा यह रहता था कि मुझे इतने मार्क से लिया हूं जिससे कि मैं पास हो जाओ बाकी लड़ाई बागी टॉप करना है कितने नमर ला रहे कुल मांड होता है पहला है इतना कर लेटा है जिससे में पास हो जाओं तो सब्सक्राइब में कोफी में इतना कंटेंट होक्ति में लिख लेता था तो मुझे सुकून मिल जाता है मैं मालाब कहता था तो कि मैं out of boundary से बलना बश गया हूं तो थो देखता था कि हां मैं pass हो रहा हूं पास हों ठुट हो कि अब कोई दिखत नहें उसके इसके बाद मैं पेपर करता था कुल मांड होगे कि कि अब मुझे कोई दिखत नहें पास्त हो गिया, आगे जितने माक्स आएंगे, तो जो बच्चे अपने confidence लो कर रहे थे, उनको मैं कहना चाहूँगा, कि पहले आप इतना कर ले जिससे आपका confidence हो जाए, पहले आप इतना कर ले, paper में, लिए मैं पास्त हो गया हो उसके बाद फिर आपको एक बहुंधन वपर तास्क नहीं मेरे तो पॉजिटीव होके जाए अपना अच्छे से करना और सब अच्छा रहेगा नहीं हुआ नहीं का नहीं कि अथा क्या नहीं बताया है वहीं सब अल्मोस्ट वही कोशन पूछे जाते हैं बाकि all the very best, thank you so much.